सो गाइज प्लाइम डीजो एक्सपो के दौरान अउजा ने निव एम्प्रिफायर यह निए एक्स दीए सांथ जार दो है वो लॉंच कर दिये हेलो फ्रेंट्स एक बार आपका फिर से हमारे चैनल पर बहुत बस्वागत करते हैं सो फ्रेंट्स आज किस वीडियो आउजग कि इस एम्प्रिफायर का फूल करने वाले री बीऊ एस amplifier की क्या price रहने वाला है इस amplifier का dimpli factor रहने वाला है यह हमारी amplifier है's so man for base के लिए भी बनाई गहीं है तो इस amplifier पर कितं़ से elenih सकते हैं और गैज यह हमारी आउजाकी सबसे high power पी amplifier भी रहने वाली यह और advance technology वाली यह भी amplifier है और इस amplifier फे साइब डिन थे अश्टे णा क्या बेसिक सेटिंग रहती है वह whether State इस इस वीडियो पढम से श्टार्ट करें अबर इस यहांपर हमंपलिफायर के लंग को पर qa का तैनल lon 눈 llam ने तो इस ते बबिंग के इन daylight जाता है ज्साइब की साइब दिलने वाली है यहां पर आप इसके वॉल्यूम नोब देख सकते हो यहां पर हमको ओन आप का च्विस देखने को मिल जाता है और यहां पर हमको दो चैनल देखने को मिल जाता है उसके अलावा यहां पर आउजा की ब्रैंडिंग देख सकते हो और उसके साथ यहां पर इंडि ये साउघार 2 देखने को मिल जाता है अब इसके back panel और शेटिंग की बात करता है और यहाँ पर आप इसके back panel settings देख सकते हो यहाँ पर इस amplifier के अदर einem के लिए a fan देखने को मिल जाता है और यहाँ पर आप इसका output देख सकते हो spec-on और bending pole के अंदर और यहां पर इसके मिल जाती है input की section जहाँ पर आप xlac plus z का use कर सकते हैं उसके लावे यहां पर low pass filter भी मिल जाता है दोनों channel के लिए अलग अलग और यहां पर आप इसके mode देख सकते हैं sensitivity भी यहां पर आप देखने को मिल जाता है limited और ground दोनों आपको देखन सब्सक्राइब को मिल जाती है यह हमारी इस amplifier का बैक पहना अब गई जो बात करते हैं इस amplifier के स्पेसिफिकेशन की तो मोडल इसका xda 7002 रहने वाला है यह हमारी 7000 वाट की power amplifier है और इसका 8 ohms पर जो power है वो यहां पर 1350 वाट पार से निकाल कर देती है 4 ohms के अंदर 1200 वाट का तो friends अभी तक इस amplifier का bridge mode है वो काई भी mention नहीं किया गया है कि amplifier bridge mode में क्या output दे रही है frequency की बात करें तो 20-20 kHz मिल जाती है इस amplifier का damping factor है वो काफी ज्यादा high रखा गया है यानि यह 1000 का damping factor मिल जाता है जिससे ही हमारी amplifier है वो sound का का काफी अच्छा pressure देगी इस amplifier के जो circuit है वो class D का रखा गया जिससे यह आपको base का कफी अच्छा output देगी और यह हमारी amplifier है बिल्कुल low THD वाली रहने वाली यानि 0.01% इसकी THD रहने वाली है और इस amplifier का weight है वो यहाँ पर साधे 21 kg के एप्रोक्सी इसका weight रहने वाला है यानि यह हमारी amplifier है बिल्कुल light rate वाली रहने वाली है जो personal से रहने वाला है forums के उपर यह 80Hz और 120Hz की low fast frequency हमें देती है जो selectable है आप ले सकते हो build-in limiter दिया गया है इसके अंदर on-op के लिए जो इसके circuit के लिए बचाता है इस amplifier के अंदर टोरीडर transformer power supply यूज की गई है और इसमें दो input sensitivity भी गई है जो आप select कर सकते हो साथ इस amplifier के अंदर soft start, short circuit, thermal protection, over voltage यह सारे के features इस amplifier के अंदर मिल जाते हैं यह है इस amplifier के full detail और यहाँ पर specification और amplifier का looking और इसके basic settings अब बात करता है कि इस amplifier पर हम कितने watts के base से वो सला सकते हैं यह हमारी amplifier है वो 4 ohms और 8 ohms के लिए recommended रहती है तो यहाँ पर आप best इसका option रहता है कि आप इस amplifier को 4 ohms के लिए use कर सकते हैं तो फोरोम के लिए 1200-1200 यानि 1200 watt का output रहता है परसेनल से तो वो आप यहाँ पर 1200 watt तक ले सकते हैं यहाँ पर फ्रेंट्स मैं आपको suggesting करना वाला हूँ अउज़ा का HWX 1200 तो यहाँ पर 1300-1300 वार्ट का base रहने वाला है यहाँ पर फ्रेंट्स 1200 वार्ट प्लस यहाँ पर 1200 वार्ट के अंदर ज़्यादा डिफरेंट नहीं रहता है लेकिन यह amplifier है इस base को भी बड़े आराम से चला लेगी हालांकि फ्रेंट्स अउज़ा के इस base के लिए आपको लेकिन फ्रेंट्स यह हमारी class D की amplifier है और high damping factor है यहने 1000 का damping factor के साथ में यह amplifier है तो इसके लिए फ्रेंट्स आप आउज़ा का HWX 1200 base से वह ले सकते हैं अब बात करते हैं इस amplifier की price की क्या market के अंतर price range रहने वाली और कब तक अवलेबल हो जाएगी तो फ्रेंट्स कंपनी के यह कहना है कि यह अगले एक मन्त या देज मन्त के अंतर है वह market के अवलेबल हो जाएगी इसकी price यह फ्रेंट्स वह अभी खुलकर पूर तरह से सामने नहीं आई है लेकिन अउजा की एलेकस सेजार वार्ट की जो amplifier है उसके मुकाबले यह इसकी price यह वो रहने वाली है तो फ्रेंट्स यह है अउजा की इस amplifier की full detail और फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं हमार एगले next वीडियो में